आज मैं आपको शॉपर और स्टील के बर्तनों की ऐसी ज़बरदस्त टिप बताऊंगी जिसको देखकर आज आप हैरान हो जाएंगे। क्या आपने कभी स्टील के मग पर शॉपर लगाया है? नहीं लगाया तो आज लगा लें और अपने लाखों रुपए ज़ाया होने से बचाएं। बाकी की सारी टिप्स भी आज आपको ज़ीरो ऑफ कॉस्ट पड़ेंगी, जो आपके बहुत से पैसे ज़ाया होने से बचाएंगी। आज की वीडियो ना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक स्किप किए बगैर फुल वॉच करें और इससे भरपूर फायदा उठाएं और अपने बहुत से पैसे बचाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। तो नाज़रीन कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो चलें जल्दी से शुरू करते हैं अपनी पहली टिप बिना टाइम ज़ाया किए। ये टिप मेरी इस तरह के शीशे के जार से मुताल्लिक है। अक्सर हम घर में बहुत से शीशे के जार इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मुश्किल पता है कब होती है? जब ये नीचे गिरते हैं और गिरकर टूट जाते हैं। जार तो टूट कर ज़ाया होते ही हैं, लेकिन जो इनमें हमने चीज़ डालकर रखी होती है वो भी ज़ाया हो जाती है। ये जार ज़्यादातर बच्चों के हाथ से टूटते हैं या फिर हमारे हाथ से फिसल कर गिर जाते हैं। आज मैं इनको सेव करने की टिप बताऊंगी कि अगर ये नीचे गिर भी जाएं तो भी नहीं टूटेंगे। तो इसके लिए आपने लेना है बबल रैप। इसको हम इस जार के साइज का काट कर इसको इस पर लगाएंगे ग्लूगन के साथ। आपने अक्सर देखा होगा कि बबल रैप जब हम कोई चीज मंगवाते हैं तो उसकी सेफ्टी के लिए होता है। हम ज्यादातर इसको फेंक देते हैं, लेकिन आप इसमें बहुत सी चीजें सेव कर सकते हैं जो टूटने से महफूज रहेंगी। अब ये जार जिस पर हम बबल रैप लगा रहे हैं, अगर ये नीचे गिर भी जाए तो भी ये नहीं टूटेगा। अगर आप इसको ग्लू गन के साथ नहीं जोड़ना चाहते तो आप एल्फी वगैरह या फिर किसी भी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपके पास मौजूद हो। तो मैंने अच्छी तरह से बबल रैप को जार पर लगा लिया है और ये देखने में भी काफी खूबसूरत लग रहा है। अब आप इसको जहां पर मर्जी रखें, अगर ये बच्चों के हाथ लग भी जाए तो भी टूटेगा नहीं। तो है ना कितने कमाल की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। ये टिप मेरी कपड़े धोने से रिलेटेड है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि जो कपड़े बहुत नाजुक होते हैं जैसे शिफॉन वगैरह के, इनको धोना काफी मुश्किल होता है। हम ज्यादातर इनको हाथ से धोकर खुश्क होने के लिए छोड़ देते हैं ताकि ये खराब ना हो जाएं। लेकिन अगर इन पर जिद्दी किस्म का दाग लग जाए तो इसको उतारना काफी मुश्किल होता है। उस दाग को उतारने के लिए हम कपड़े धोने वाले ब्रश का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अगर हम ऐसे ही ब्रश के साथ दाग साफ करने लगे तो इससे हमारे कपड़े खराब हो सकते हैं, क्योंकि कपड़े धोने वाला ब्रश काफी सख्त होता है जिससे आपके कपड़ों से धागे निकलने का खदशा होता है, फिर इससे आपके कपड़े खराब भी हो सकते हैं। तो इसके लिए आज मैं आपको बहुत आसान से टिप बताऊंगी जिससे आपकी ये वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो इसके लिए जब भी आप अपने नाजुक कपड़ों से दाग साफ करने लगी तो आपने लेनी है एक सॉक्स। ये आप कोई सी भी पुरानी ले सकते हैं। इसमें आपने ब्रश को डालना है। ये बहुत आसानी से सॉक्स में नहीं जाएगा, उसके दांत सॉक्स में अटक जाएंगे। आपने बस आराम आराम से इसको सॉक्स में डाल लेना है। तो मैंने भी इसको डाल लिया है। अब मैं आपको इसको कमीज पर रब करके दिखाऊंगी। इस तरीके से जब आप कपड़ों के दाग साफ करेंगे तो ब्रश के दांत आपके कपड़ों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। मेरी कमीज पर दाग तो नहीं लगा था, मैं बस आपको टिप बता रही थी कि किस तरह से आप अपने नाजुक कपड़ों को खराब होने से बचा सकते हैं। इस तरीके से आप अपने घर के टॉवल वगैरह को भी साफ कर सकते हैं, क्योंकि टॉवल्स को भी हम हाथ के साथ ही वॉश करते हैं, क्योंकि अगर हम इसको मशीन वगैरह में धोएं तो ये बहुत हार्ड हो जाते हैं। इसलिए आप इस टिप को फॉलो करके अपने टॉवल्स को भी धो सकते हैं। तो है ना ये भी कितनी जबरदस्त और आपके फायदे की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। ये टिप मेरी आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाली है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि हमें कील ठोकने की जरूरत तो घर में लाजमी पड़ती है, लेकिन अक्सर हम कील को पकड़कर हथौड़ी के साथ कील ठोंकते हैं, जिससे अक्सर हमारे हाथ पर हथौड़ी लग जाती है, जिससे फिर हमें बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। आज मैं आपको कील ठोकने की बहुत जबरदस्त टिप बताऊंगी, जिससे आपके हाथ पर बिल्कुल भी हथौड़ी नहीं लगेगी। तो इसके लिए आपने लेना है एक क्लॉथ क्लिप, इसको आपने कील पर लगाना है, मतलब आपने कील को इससे पकड़ना है और फिर आप हथौड़ी से कील ठोंकें। आप देखना कि इस तरीके से आपके हाथ पर बिल्कुल भी कील नहीं लगेंगे, क्योंकि क्लॉथ क्लिप की वजह से आपका हाथ दूर हो जाएगा। जब किसी चीज में कील की पकड़ हो जाए फिर आप क्लॉथ क्लिप को उतार कर अच्छी तरह से कील लकड़ी के अंदर घुसा दें। अगर आप दीवार पर कील लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आप कंघी की मदद से कील लगाएं, इससे भी कील इधर उधर नहीं होगा। इस तरीके से कंघे को भी कोई नुकसान नहीं होगा। अगर आपके घर में पुराना कंघा है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कंघे और क्लॉथ क्लिप दोनों के इस्तेमाल से आपके हाथ हथौड़ी लगने से महफूज रहेंगे। तो है ना कितनी जबरदस्त और आपके फायदे की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। ये टिप मेरी माचिस से रिलेटेड है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि बारिशों के मौसम में हर तरफ नमी नमी सी हो जाती है, जिससे सबसे ज्यादा फर्क माचिस की डब्बियों को पड़ता है। आज मैं आपको बहुत आसान सी टिप बताऊंगी, जिससे अगर आप माचिस की सारी तीलियों को वो एक चीज लगाएंगे फिर आपकी माचिस की तीलियों पर कभी भी नमी नहीं आएगी। अगर आ भी गई तो फिर भी वो जल जाएंगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो तीन तीलियों को अलग कर लिया है। अब मैं इन पर लगाऊंगी थोड़ी सी टूथपेस्ट। ये आप कोई सी भी ले सकते हैं जो आपके घर में मौजूद हो। थोड़ी सी मिकदार आपने इन तीलियों पर लगानी है, जहां पर पेस्ट लगा होता है वहां पर। फिर आपने इन तीलियों को टिश्यू पेपर के साथ साफ कर देना है ताकि इनके ऊपर से सारी टूथपेस्ट उतर जाए। आपने बस ये करना है कि जैसे ही आपने टूथपेस्ट लगाई और फिर फौरन से इसको साफ कर दें। अब मैं इन तीलियों को आपको पानी लगाकर दिखाऊंगी। आपने पेस्ट वाले हिस्से को पानी में डिप करना है। तो आप देख सकते हैं कि ये तीलियां गीली हो चुकी हैं। अब मैं इनको आपको जलाकर दिखाती हूँ। तो ये देखें, माचिस की तीलियां गीले होने के बावजूद भी जल रही हैं। ये है टूथपेस्ट का कमाल। अगर आपकी भी माचिस की डब्बी में नमी आ जाती है तो जब भी आप माचिस की डब्बी लाएं तो मेरी इस टिप को फॉलो करें। फिर चाहे जितनी भी नमी इसमें आ जाए, ये बहुत जल्द जल जाएंगी और इससे आपकी माचिस की डब्बी जाया होने से महफूज रहेगी। तो है ना कितनी जबरदस्त और आपके फायदे की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। इस तरह के स्टील के मग हमारे घर में लाजमी होते हैं। अक्सर इनके हैंडल्स टूट जाते हैं और जिस जगह से हैंडल्स टूटते हैं वो हिस्सा बहुत ज्यादा शार्प हो जाता है। फिर हम इसका इस्तेमाल तर्क कर देते हैं ताकि ये हमारे हाथ पर ना लग जाए। आज मैं आपको इसका बेस्ट हल बताऊंगी जिससे ये आपके हाथ पर बिल्कुल भी नहीं लगेगा। तो इसके लिए आपने लेना है एक प्लास्टिक का शॉपर। इसका आपने छोटा सा पीस काट लेना है टूटे हुए हिस्से के हिसाब से। इस तरह के प्लास्टिक के शॉपर भी हमारे घर में ऐसे ही बेकार पड़े रहते हैं। अगर सेम कलर का प्लास्टिक बैग नहीं है तो आप ट्रांसपेरेंट बैग का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपने इस मग के टूटे हुए हिस्से पर अच्छी तरह से एल्फी लगानी है, जिसको हम सुपर ग्लू भी बोलते हैं। यहाँ पर आपने ग्लू गन वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना। अब आपने फौरन से एल्फी लगे हिस्से पर शापर को चिपका देना है ताकि ये मजबूती के साथ चिपक जाए। एल्फी का इस्तेमाल हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये हर तरह की चीज को जोड़ देती है। मग के अंदर भी थोड़ा सा शार्प हिस्सा है, मैं इसी तरीके से अंदर भी शापर को लगाऊंगी। इस मग की हालत आप देख रहे हैं कि ये कितना ज्यादा खराब है, ये इस्तेमाल के काबिल नहीं रहा। लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनको फेंकने का दिल नहीं करता क्योंकि उनसे हमारी कुछ अच्छी यादें वाबस्ता होती हैं। तो मैंने इसके शार्प हिस्सों को ठीक कर लिया है। अगर आप भी इस तरह के टूटे हुए मग को फेंकना नहीं चाहते तो इनको दालों या फिर चावलों वाले कंटेनर में रखें जिससे आप उनको आसानी से निकाल सकें। इस तरह से आपकी चीजें भी वेस्ट नहीं होंगी। तो है ना कितने कमाल की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में।